Hollywood diary के आज के एपिसोड में आप सबका स्वागत है। आज हम Japanese film Tokyo Gore Police को हिंदी में एक्सप्लेन करेंगे। यह फिल्म दो हज़ार आठ में रिलीज हुई थी और इसे योशिहिरो निशिमुरा ने डायरेक्ट किया है और इस फिल्म की मुख्य भूमिकाओं में एही शीना, इतोसुजी इटाओ और यूकिहाइट बेनी है। तो चलिए स्पॉइलर अलर्ट के साथ एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं। फिल्म की शुरुआत में हम एक क्रिमिनल को देखते हैं जो एक औरत को मारकर उसे खा रहा होता है। तभी वहां पुलिस आ जाती है और पुलिस उस क्रिमिनल को शूट करती है और फाइट के दौरान उसका एक हाथ कट जाता है और देखते ही देखते उसका कटा हुआ हिस्सा एक वेपन में बदल जाता है और फिर वो वहां मौजूद पुलिस वालों को उस वेपन से मारने लगता है। इसके बाद बिल्डिंग के नीचे मौजूद एक लेडीज पुलिस ऑफिसर को ऊपर बुलाया जाता है और उस पुलिस ऑफिसर का नाम रूका है और रूका एक इंजीनियर हंटर है और ये क्रिमिनल एक इंजीनियर है। रूका उस क्रिमिनल से फाइट करते हुए उसके बॉडी के टुकड़े टुकड़े करती है और फिर उसे बीच से काट देती है। इसके बाद लैब का सीन दिखाया जाता है जहां उसकी बॉडी में से डॉक्टर एक चाबी जैसा ट्यूमर निकालता है और वो रूका को बोलता है कि तुमने कोई गलती नहीं की है, ये सचमुच में एक इंजीनियर है। या हम आपको बता दें कि इंजीनियर वो इंसान होते हैं जिनकी बॉडी के अंदर एक की के जैसा ट्यूमर डाला जाता है जिससे उनके अंदर कुछ पावर्स आ जाती है और जब भी उनकी बॉडी के किसी हिस्से को काटा जाता है उनका कटा हुआ हिस्सा म्यूटेड होकर एक हथियार में बदल जाता है। और इन्हें मारने के लिए एक स्पेशल इंजीनियर हंटर्स का स्क्वाड बनाया गया है और रूका भी उसका एक हिस्सा है। इसके बाद रूका अपने फ्रेंड के बार में जाती है। जब रूका छोटी थी तब इसने उसे गुंडों से बचाया था और तभी से रूका की बेस्ट फ्रेंड है। और फिर रूका को पुलिस कंट्रोल रूम से कॉल आता है और उसे तुरंत वहां बुलाया जाता है। रूका जब वहां जाती है तो वहां उसे अंधेरे में एक अजीब इंसान दिखता है। इससे पहले कि रूका उससे फाइट करती उसे पता चलता है कि वो पुलिस कमिश्नर है और बाकी पुलिस ऑफिसर और पुलिस कमिश्नर ने रूका के पचासवें इंजीनियर को मारने के अचीवमेंट पर एक उसे सरप्राइज पार्टी दी होती है। ये सभी उसके अचीवमेंट को सेलिब्रेट कर रहे होते हैं और इसी दौरान रूका अपने पिता को मिस करती है। रूका के पिता की डेथ हो चुकी है और वो भी एक पुलिस ऑफिसर थे। नेक्स्ट सीन में हम एक प्रोस्टिट्यूट को देखते हैं जिसे एक आदमी बहुत ही ब्रूटली मार देता है। रूका को क्राइम स्पॉट पर इन्वेस्टिगेशन के लिए भेजा जाता है। उसकी बॉडी को कट करके एक बॉक्स में डाल दिया गया था और उससे पहले उसकी बॉडी से पूरा खून भी निकाला गया था। यहाँ उसे ये भी पता चलता है कि उस प्रोस्टिट्यूट को जिस इंसान ने मारा था वो भी एक इंजीनियर है। रुका उस इंजीनियर को पकड़ने के लिए खुद भी एक प्रोस्टिट्यूट का गेटअप करती है और फिर वो ट्रेन में जाती है। वहाँ एक आदमी उसके साथ बदतमीजी करता है। रुका उसे ट्रेन से बाहर लेकर जाती है और उसका हाथ काट देती है। रुका वापस ट्रेन में जाती है और वहाँ उसे नींद आ जाती है और फिर सपने में वो अपने पिता को देखती है जिसे एक आदमी गोली मार रहा होता है। तभी उसकी नींद खुलती है और उसके सामने एक अजीब सा इंसान बैठा होता है और उस आदमी के फेस पर भी की का निशान बना होता है। वो आदमी उठकर वहां से जाता है और फिर रुका उस आदमी के पीछे जाती है। यहाँ रुका को ट्रेन के अंदर सेम तरीके से मर्डर की गई एक और डेड बॉडी भी मिलती है। रुका उस आदमी का पीछा करने लगती है और फिर रुका और उस आदमी के बीच में फाइट होती है। फाइट के दौरान रुका उसके फेस पर तलवार मार देती है और फिर वो अपना आधा फेस उखाड़ कर फेंक देता है और फिर उसके कटे हुए हिस्से की जगह एक वेपन आ जाता है और ये देखकर रुका समझ जाती है कि ये भी एक इंजीनियर है। वो लगातार रुका पर अटैक कर रहा होता है। पहले तो रुका उससे बचने की कोशिश करती है और फिर रुका फंस जाती है। वो इंजीनियर रुका के हाथ को एक इंजीनियर की से इन्फेक्ट कर देता है। यहाँ रुका के हाथ की स्किन ओपन होती है और वो उसमें एक की डाल देता है और फिर उसकी स्किन वापस से जुड़ जाती है। रुका बेहोश हो जाती है और जब उसे होश आता है तो वो हॉस्पिटल में होती है। वहाँ पुलिस चीफ और पुलिस कमिश्नर भी होते हैं। वो उन लोगों से ये बातें छिपा लेती है। इस बारे में वो किसी को भी कुछ नहीं बताती। आगे हम देखते हैं कि पुलिस उसके आधे कटे हुए सिर का यूज कर असली कातिल का पता लगाती है और फाइनली उसका सिर एक आदमी से मैच हो जाता है। ये एकिनो नाम का एक साइंटिस्ट था जिसकी चौबीस साल की उम्र में ही मौत हो गई थी। रुका उसकी डिटेल्स लेकर उसे ढूंढना स्टार्ट कर देती है। रुका उसके पुराने लैब में भी जाती है जहां उसे एक इंजीनियर लड़की की फोटो और डिटेल्स मिलती है। रुका दूसरे पुलिस ऑफिसर्स को भी उस इंजीनियर लड़की का पता लगाने के लिए बोलती है। वहीं दूसरी तरफ हम पुलिस चीफ को देखते हैं जो कि एक इंजीनियर स्ट्रिपिंग क्लब में जाता है और वहाँ वो लड़की भी होती है जो कि अब एक कॉल गर्ल या कॉल गर्ल इंजीनियर बन गई थी। चीफ उसे लेकर रूम में जाता है और वो चीफ को फिजिकली प्लेजर दे रही होती है। तभी वो चीफ का प्राइवेट पार्ट भी काट देती है और इसी दौरान वहाँ वो की मैन भी आता है जिसने रुका की बॉडी में वो इंजीनियर की को इन्फेक्ट कर दिया था। और फिर चीफ गुस्से में उस इंजीनियर लड़की पर अटैक कर देता है और उसकी हाफ बॉडी को काट देता है। क्योंकि वो लड़की एक इंजीनियर थी इसलिए उसके कटे हुए हिस्से की जगह एक वेपन आ जाता है और फिर वो चीफ पर अटैक कर देती है और चीफ घायल हो जाता है, लेकिन चीफ उसे बॉम्ब से ब्लास्ट कर मार देता है। इसके बाद वो की मैन चीफ की बॉडी में भी एक इंजीनियर की डाल देता है और फिर चीफ भी एक इंजीनियर बन जाता है। वो पुलिस कंट्रोल रूम जाता है और वहाँ मौजूद सारे पुलिस ऑफिसर्स को मारने लगता है और फिर पुलिस कमिश्नर और पुलिस चीफ के बीच में फाइट होता है और फाइनली पुलिस कमिश्नर उसे मार देता है। वहीं दूसरी तरफ रूका उस इंजीनियर लड़की के घर जाती है और वहाँ उसे कीमैन मिलता है। कीमैन रूका को अपने पास्ट की स्टोरी बताता है कि उसके पिता भी एक पुलिस ऑफिसर थे और उन्हें एक क्रिमिनल को मारने का ऑर्डर मिला था, लेकिन उस क्रिमिनल के साथ एक छोटा बच्चा भी था, इसलिए उसके पिता ने उसे नहीं मारा और क्रिमिनल को ना मारने के कारण उसके पिता को नौकरी से निकाल दिया गया। इसके बाद उसके पिता पैसों की तंगी में जीने लगे और एक दिन उसके पिता के घर पे पुलिस कमिश्नर आया और पुलिस कमिश्नर ने उसे एक पुलिस ऑफिसर को मारने की सुपारी दी। वो पुलिस ऑफिसर पुलिस के प्राइवेटाइजेशन का विरोध कर रहा था। यहाँ हम आपको बता दें कि वो विरोध करने वाला पुलिस ऑफिसर ही रूका का पिता था। और फिर की मैन बोलता है कि मेरे पिता पैसों की तंगी के कारण वो काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं। और जब उसके पिता ने रूका के पिता को गोली मारी तभी पुलिस कमिश्नर ने सबके सामने की मैन के पिता को भी गोली मार दी थी, जिससे वो सबके सामने एक हीरो बन गया था, जबकि असली कातिल पुलिस कमिश्नर ही था। वो रूका को बोलता है कि हम दोनों के पिता का कातिल पुलिस कमिश्नर है, इसलिए तुम मेरा साथ दो और हम दोनों मिलकर पुलिस कमिश्नर से इसका बदला लेंगे। वो रूका को ये भी बताता है कि उसके पिता को पुलिस कमिश्नर ने उसके सामने ही गोली मारी थी। ये देखकर वो अपना आपा खो दिया था और उस समय वो क्रिमिनल्स के जेनेटिक्स पर रिसर्च कर रहा था और उसने कई सारे क्रिमिनल्स के जीन्स को अपने अंदर इंजेक्ट कर बिल्डिंग से नीचे कूद जाता है, लेकिन वो जिंदा बच जाता है। और जब वो होश में आता है तो रिसर्चर्स उसे की देते हैं जिसमें कई सारे क्रिमिनल्स के गुण थे और फिर वो उस की पर रिसर्च करता है और उसके जेनेटिक्स को स्ट्रॉन्ग बनाते जाता है। और ऐसे ही उसने कई सारे अलग अलग कीज बनाए जिससे नॉर्मल इंसान एक इंजीनियर में बदल जाता है। ये सब जानने के बाद रूका उस की मैन के दो टुकड़े कर देती है। वहीं दूसरी तरफ पुलिस कमिश्नर ऑर्डर देता है कि शहर में जिस पर भी इंजीनियर होने का शक हो उसे जान से मार दो। और फिर पुलिस पूरे शहर में बेगुनाह लोगों को पकड़ पकड़ कर इंजीनियर होने के शक पर उन्हें मार रही होती है। रूका पुलिस के द्वारा पूरे शहर में किए जा रहे ये नरसंहार को देखकर बहुत ज़्यादा दुखी होती है। इसके बाद पुलिस वाले रूका की फ्रेंड बार ओनर को भी पकड़ लेते हैं और उसे इंजीनियर होने के शक पर मारने वाले होते हैं। यहाँ वो उनसे फाइट करती है और कुछ पुलिस ऑफिसर्स को भी मार देती है, लेकिन पुलिस वाले उसे पकड़कर बांध देते हैं। वहीं रूका अपनी फ्रेंड को बचाने के लिए वहां भागकर आ रही होती है, लेकिन जब वो पहुंचती है तब वो देखती है कि पुलिस वाले उसके फ्रेंड की बॉडी के दो टुकड़े कर रहे हैं। रूका अपने फ्रेंड की मौत से बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और फिर वो वहां मौजूद पुलिस वालों को मारना स्टार्ट कर देती है। तभी एक पुलिस वाला उसकी आंख पर गोली मार देता है और उसकी आंख एक वेपन में बदल जाती है और फिर वो वहां मौजूद सभी पुलिस वालों को मार देती है। और फिर वो पुलिस कमिश्नर के पास जाती है। कमिश्नर उसे बताता है कि उसने ही रूका के पिता को मरवाया था, क्योंकि उसके पिता पुलिस ऑर्गेनाइजेशन के प्राइवेटाइजेशन का विरोध कर रहे थे। यहाँ वो रूका को इमोशनली अपनी ओर करने की कोशिश भी करता है। वो बोलता है कि मैंने तुम्हें पाल पोस कर पुलिस बनाया, लेकिन रूका उसकी बातों में नहीं आती और वो उस पर अटैक कर देती है। तभी वहाँ उसकी हेल्प करने वो लैब वाला बंदा आता है और वो अपने साथ अजीब सा एक हथियार लेकर आता है, जिसके अंदर वो कई सारे कटे हुए हाथ रखकर रूका पर फायर करता है। यहाँ रूका का जो भी हिस्सा घायल होता है वो एक वेपन में बदल जाता है। रूका उसके हाथों को वापस भेज देती है और फिर वो लैब वाला बंदा उन हाथों से ही मारा जाता है। इसके बाद कमिश्नर वह अपनी पाली हुई एक इंजीनियर को लेकर आता है, जिसके हाथ और पैरों की जगह ब्लेड होते हैं। वो रूका से फाइट करती है और रूका उससे भी खत्म कर देती है। और फिर पुलिस कमिश्नर अपने अंदर कई सारे इंजीनियर्स के सीरम को इंजेक्ट कर लेता है और फिर वो रूका से फाइट करता है। रूका फाइट करते हुए उसके पैरों को भी काट देती है। तभी उसके कटे हुए हिस्सों से खून निकलते हैं और उसे भी वो एक वेपन की तरह यूज करता है। और फिर पुलिस कमिश्नर फिर से रूका पर अटैक करता है, लेकिन रूका उसे भी खत्म कर देती है और उसे मारकर रूका अपने पिता और अपनी फ्रेंड का भी बदला ले लेती है और पूरे शहर को भी बचा लेती है। और मूवी के लास्ट सीन में हम की मैन को एक इंजीनियर के साथ देखते हैं, मतलब साफ है कि की मैन अभी भी जिंदा है और ये मूवी यहीं एंड हो जाती है। तो आपको ये मूवी और हमारा एक्सप्लेनेशन कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। यदि आपको पसंद आया है तो फटाक से वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए। और आपने यदि अभी तक hollywood diary को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। और आप सभी मेरे भाई के channel the tales of the movies को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आप सभी hollywood diary को ट्विटर और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लीजिए, उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो एक बार फिर से आप सभी का hollywood diary के परिवार का हिस्सा बनने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। हम फिर मिलेंगे आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।